मैम आपने ये फिल्म क्यों बनाई?
पैसे के लिए।
बकवास बंद कर।
नमस्कार। अभिनेता शिल्पा शेट्टी के पति व्यवसायी raj kundra की फिल्म ut 69 रिलिज हो चुकी है। एक अभिनेता के रूप में अपनी शुरुआत करते हुए और तिरसठ दिन जेल में बिताने की अपनी आप बीती सुनाते हुए कुंद्रा ut 69 में अभिनय करते हैं, जो 2021 में एक पोर्नाेग्राफ़ी घोटाले में उनकी कथित संलिप्तता के बाद आर्थर रोड जेल में बिताए गए उनके समय का पता लगाता है। पूरी फिल्म देखने के बाद जहां तक इस फिल्म के इरादा की बात की जाए तो फिल्म के पीछे कुंद्रा को अपनी छवि को साफ करना या अपनी बेगुनाही साबित करना था। अजीब बात है कि फिल्म मामले को बिल्कुल भी नहीं छूती है, शायद इसलिए कि मामला विचाराधीन है। कितने ही अनुत्तर प्रश्न ऐसे हैं जिसे दो घंटे के फिल्म को देखने के बाद भी दर्शकों को नहीं मिल पाया, जो अधिकतर लोगों के लिए काफी निराशाजनक था, जिन्हें जेल में किसी के जीवन पर आधारित लगभग दो घंटे की फिल्म देखने का कोई मतलब या उद्देश्य नहीं दिख रहा था। हमें निश्चित रूप से और अधिक की आवश्यकता थी। पूरी फिल्म केवल एक पक्ष की बात कहती नजर आती है, जबकि दर्शक दूसरे पक्ष की भी बात उत्सुकता से सुनना चाहता था। व्यवसायी व नए एक्टर raj kundra के लिए उन पर ही बायोपिक बनाना शायद बहुत जल्दी में खेला गया गेम है। उन्हें इस पर और मेहनत करने की जरूरत थी, लेकिन जब आपके पास बताने के लिए धन तो हो लेकिन और आधी अधूरी कहानी हो तो पूरी ताकत लगाने के बाद भी ऐसा ही रिजल्ट आता है। हालांकि ut 69 देखने के बाद ऐसा लगता है मानो कुंद्रा और नवोदित निर्देशक शाहनवाज अली को ही इस तथाकथित कहानी में खूबी नजर आई और उन्होंने इस पर फिल्म बनाने का फैसला कर लिया। 117 मिनट तक जेल ड्रामा देखने के बाद अधिकतर दर्शक एक दूसरे से यही पूछते नजर आए कि क्या उन्हें कहानी समझ में आई, ये फिल्म ही थी या कोई जेल के अंदर किसी को सजा हुई है और उसके पक्ष में खड़े होने को कोशिश हो रही है। पहले सीन से लेकर आखिरी तक आपको जेल, बैरक और वहां रहने वाले कैदियों की दयनीय स्थिति ही देखने को मिलती है। मैं इस बात से इनकार नहीं कर रहा हूं कि एक विषय के रूप में यह वास्तव में कठिन हो सकता है, लेकिन इसे एक व्यक्ति की यात्रा पर आधारित करना थोड़ा कठिन था। एक स्टार पति होने के नाते raj kundra के जेल में बिताए दिन उन लोगों के लिए दिलचस्प हो सकते हैं जो यह देखना चाहते हैं कि क्या सलाखों के पीछे सेलेब्स के साथ कोई अलग व्यवहार किया जाता है। और ut 69 इसे इस तरह की धारणाओं को त्यागने के अवसर के रूप में लेता है, क्योंकि कुंद्रा को 46 लोगों की क्षमता वाले बैरक में 245 अन्य कैदियों के साथ फर्श पर सोते हुए कुछ भयानक समय बिताया है। ऐसा खाना खाना जो न केवल जेल की कलई को खोलता है बल्कि मुश्किल है पचाना। वैसे इस सीन को भी कॉमेडी लुक देने की कोशिश की गई है, जिसमें कुछ हद तक सफल भी रहे हैं मेकर्स। अपच का अधिकतम लाभ उठाते हुए स्क्रिप्ट में आवश्यकता से अधिक अनगिनत शौचालय दृश्य शामिल है और उनमें से प्रत्येक आपको देखते ही उल्टी करने को मजबूर कर देता है।
निश्चय ही यह बेहतरीन कहानी हो सकती थी, लेकिन मेकर्स ने इस तरह की घटिया चीजों को एक सीमा से अधिक देखा कर फिल्म की कमर तोड़कर रख दी है। मेकर्स ने दर्शकों को निराश करने के लिए इतनी सारी घटिया चीजें डाली हैं, जैसे शौच और पादने की आवाज के साथ इसे टॉयलेट ह्यूमर में बदलने की कोशिश करना अच्छा नहीं था और इससे बचा भी जा सकता था। वैसे ऐसा नहीं है कि फिल्म में सब कुछ बकवास है। कई ऐसे सीन हैं जो निसंदेह प्रश्न खड़ा करते हैं और आपको सोचने से लेकर भावुक तक कर देता है। ऐसा कहा जा रहा है ut69 भारत में जेलों की स्थितियों और कैदियों के लिए बुनियादी सुविधाओं की कमी पर प्रकाश डालने का एक ईमानदार प्रयास है, ऐसा हो भी सकता है। raj kundra जिस दर्द, परेशानी, दुविधा और लाचारी से गुजरते हैं उसे अच्छे से चित्रित किया गया है और यह काफी वास्तविक भी लगता है। अन्य कैदियों के साथ उनका जुड़ाव, उनके शब्दों और इशारों में सांत्वना पाना, संबंध बनाना और एक परिवार ढूंढना, ये अंश अच्छे से लिखे गए हैं। दृश्यों में जब वह साप्ताहिक कॉल पर अपनी पत्नी shilpa शेट्टी से बात करते हैं तो आपको लगता है कि जब शुरुआती दिनों में उन्हें अपने परिवार से बात करने का मौका नहीं मिला तो उन पर वास्तव में क्या गुजरी होगी। फिर एक समय ऐसा आता है जब कैदी गणेश चतुर्थी मना रहे होते हैं। यह सबसे खूबसूरत दृश्यों में से एक है और आपको भावुक कर देता है। वैसे एक अभिनेता के रूप में raj kundra अपने प्रदर्शन में संतुलन लाते हैं और कैमरों के लिए उस भयावहता को फिर से जीते हुए वह इसे यथासंभव वास्तविक रखना सुनिश्चित करते हैं। वास्तव में उस बैरक के अन्य सभी कैदियों और इसमें शामिल पुलिसकर्मियों ने अपनी भूमिका अच्छी तरह से निभाई और इस निरर्थक नाटक को देखने लायक बनाया। हालांकि मुझे लगा कि हास्य को थोड़ा कम किया जा सकता था, क्योंकि कई बार ऐसा लगता था कि जेल में रहने की कठोर वास्तविकताओं को आसान बना दिया गया था, जो वास्तव में मामला नहीं है। वैसे एक अभिनेता के रूप में raj kundra अपने प्रदर्शन में संतुलन लाते हैं और कैमरों के लिए उस भयावहता को फिर से जीते हुए वह इसे यथासंभव वास्तविक रखना सुनिश्चित करते हैं। वास्तव में उस बैरक के अन्य सभी कैदियों और इसमें शामिल पुलिसकर्मियों ने अपनी भूमिका अच्छी तरह से निभाई और इस निरर्थक नाटक को देखने लायक बनाया। हालांकि मुझे लगा कि हास्य को थोड़ा कम किया जा सकता था, क्योंकि कई बार ऐसा लगता था कि जेल में रहने की कठोर वास्तविकताओं को आसान बना दिया गया था, जो वास्तव में मामला नहीं है। वैसे अंत में फिल्म के उद्देश्य को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है कि कैसे raj kundra ने अपनी जमानत के बाद मानवाधिकार आयोग को अंदर की स्थितियों के बारे में सूचित किया और वंचित परिवारों की मदद के लिए एक मुफ्त कानूनी सहायता टीम की स्थापना की।
जेल में परिवार के सदस्यों के साथ कानूनी व्यवस्था में फंसे हुए हैं। सब कुछ कहा और किया गया। UT 69 में कोई स्पष्ट कथानक या कहानी नहीं है जिसे वह चाहता है कि आप समझें, आत्मसात करें और अपने साथ घर वापस ले जाएं। यह महज raj kundra के जेल में होने और जेल की अविश्वसनीय स्थितियों का दस्तावेजीकरण है और अपने ऊपर लगे आरोपों की सफाई देना है। वैसे raj kundra इस फिल्म के माध्यम से अपने आरोपों को सफाई देने के बजाय अगर थोड़ी और मेहनत कर देश के भारतीय जेलों की स्थिति पर ही फोकस करते तो यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर टहलका मचा सकती थी। बहरहाल आप भी देखिए और कमेंट बॉक्स में अपने फिल्म के अनुभव को शेयर करिए। धन्यवाद।